अस्सलाम वालेकुम मैं Tajamul sir. इस वीडियो में हम एक्सरसाइज 7.1 का क्वेश्चन नंबर फोर करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर में आपको एक ट्रायंगल दिया गया है, जिसमें जो साइड ए बी है वो किसके बराबर है? साइड ए सी के बराबर। ये जो मैंने दो छोटी सी लकीरें खींची है ना, ये रिप्रेजेंट करती है ये साइड इस साइड के बराबर है। और आपको एक एंगल दिया गया है 110 डिग्रीज के बराबर। आपको ये जो एंगल्स है बाकी ये आपको निकालने हैं। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करते हैं। सबसे पहली बात, लाइन ए बी, ये वाली लाइन और लाइन ए सी, ये इंटरसेक्ट कर रही हैं आपस में एट पॉइंट ए, ठीक है। यहाँ पे आपके दो एंगल्स बन रहे हैं, ये एंगल्स एडजेसेंट एंगल्स कहलाते हैं। वो एंगल्स जो एक दूसरे के बगल में होते हैं, ठीक है, आजू बाजू में होते हैं। 110 और angle B A C, that is ये वाला एंगल, ये एडजेसेंट एंगल्स है। सो यहाँ पे आपकी एक लीनियर पेयर बन रही है और आपको पता है लीनियर पेयर का जो सम होता है वो किसके बराबर होता है, 180 डिग्रीज के। सो लिखिए angle B A C plus 110, that is B A C, ये वाला एंगल और 110 ये किसके बराबर होता है, 180 डिग्रीज। ये क्या है, linear pair. Therefore angle B A C is equal to 180 degree. इसको लीजिए राइट साइड की ओर, ये बनेगा माइनस वन हंड्रेड टेन डिग्रीज। ये आपका आएगा एंगल बी ए सी, ये आपका आएगा बराबर 70 डिग्रीज, ठीक है। जब आप 180 में से 110 सब्ट्रैक्ट करोगे तो जो वैल्यू आएगा वो आएगा 70, ठीक है। ये आपका आया 70 डिग्रीज। अब देखिए हमें क्वेश्चन कह रहा है कि side A B side A C के बराबर है। सो इसका मतलब ये है कि ट्रायंगल ए बी सी क्या है, ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है। और आइसोसेलेस ट्रायंगल में जो बेस एंगल्स होते हैं that is angle B and angle C, ये इक्वल होते हैं। Angle B is equal to angle C, ये वैल्यू हमें आया ये 70 डिग्री। अब हमें एंगल बी और एंगल सी चाहिए, लेकिन एंगल बी एंगल सी के बराबर है क्योंकि ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है, ठीक है, आइसोसेलेस ट्रायंगल। देखिए अब इसको हम कैसे करते हैं। हमें पता है sum of angles of a triangle किसके बराबर होता है, 180 degrees, that is angle A plus angle B plus angle C is equal to 180 degrees. इसके बदले क्या लिखेंगे हम, 70 डिग्री।
प्लस एंगल बी के बदले लिखेंगे एंगल बी ही, लेकिन एंगल सी के बदले लिखेंगे हम एंगल बी, क्योंकि दोनों बराबर है। लिखिए angle B is equal to 180 degrees. ये 70 अपनी जगह लिखिए। बी और बी कितने होते हैं? B plus B twice B, twice angle B is equal to 180 degrees. मुझे एंगल बी का वैल्यू चाहिए, लेकिन इसके साथ टू बी है। लिखिए ट्वाइस एंगल बी अपनी जगह is equal to 180 degrees. इसको लीजिए राइट साइड की ओर, ये बनेगा माइनस सेवेंटी। जो वैल्यू आपका आएगा ट्वाइस एंगल बी का, वो आएगा 180 में से जब आप 70 कम करोगे तो वो आएगा 110 डिग्रीज। देयरफॉर एंगल बी जो मुझे चाहिए वो आएगा आपका 110 divided by 2, two ones are two into fifty five. So angle B आपका आएगा 55, लेकिन एंगल बी एंगल सी के बराबर है, सो एंगल सी बी क्या आएगा आपका 55 डिग्री। सो ये आपका क्वेश्चन नंबर फोर्थ कंप्लीट हुआ।